Hello friends, welcome to Educational Hix. मेरा नाम है शालिनी वर्मा और आज मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ RATIONAL NUMBER के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो NCERT से बनते हैं। इसके चांसेस आने के बहुत ज़्यादा हैं, तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप इसको ढंग से पढ़ के जाएँ और अगर आप इतने क्वेश्चन कर जाते हैं तो आपके डेफिनेटली इस चैप्टर में अच्छे मार्क्स स्कोर हो सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन जो है, जो कि प्रॉपर्टी से रिलेटेड था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, आपको सॉल्व करने के लिए आ सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा दो मार्क्स का आएगा, लेकिन इंपॉर्टेंट है। सेकंड जो है एडिटिव इनवर्स, ये एक नंबर का क्वेश्चन आता है, इसमें से जो थर्ड पार्ट है is very very important. Next हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री बनता है multiplicative inverse, is very important, ठीक है। तो इसमें से जो क्वेश्चन है वो कोई सा भी आ सकता है part, generally minus one, thirteen, minus and ये मल्टीप्लाई, इन तीनों में से आने के चांसेस ज़्यादा है। अगर ये पेपर में आता है तो एक मार्क्स ही कंटेन करता है। कि अब आपको पता है कि आपका पेपर जो है वो धीरे धीरे ऑब्जेक्टिव टाइप बनता जा रहा है, राइट। तो आप प्रैक्टिस करो इन क्वेश्चन के, एक एक नंबर बहुत मायने देते हैं। नेक्स्ट आपका है प्रॉपर्टी से रिलेटेड, आपको इनमें बताना है कि कौन सी प्रॉपर्टी है। इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो ये थर्ड वाला पार्ट बनता है, ये भी एक नंबर में ही पूछा जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, ये जो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने देखा मैक्सिमम टाइम्स ये आते हुए, और इसमें रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई करनी होती है, राइट। तो ये क्वेश्चन आपका टू मार्क्स कंटेन करता है। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स चेक करना है, है या नहीं है। अगेन ये वाला question is very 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 important, two marks again. Number line पर रिप्रेजेंट करना, ये आपका एक्सरसाइज 1.2 के क्वेश्चन अब से शुरू हो गए हैं। तो ये जो क्वेश्चन है ये आपका सेम डिजिट आ जाती है, ठीक है। मार्क्स आपका कंटेन करेगा two marks. Five RATIONAL NUMBER निकालने होते हैं आपको दो डिजिट के बीच में। तो ये जो क्वेश्चन है ये आता है आपका अप्रोक्सीमेटली अगेन थ्री मार्क्स का हम बोल सकते हैं कि आ सकता है, वन और टू मार्क्स का भी आ सकता है, डिपेंड करता है कि क्वेश्चन पेपर की वेटेज कितनी होगी, ठीक है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है और इवन ये इस क्लास के लिए नहीं, आगे भी अगर आप नाइन्थ में जाओगे, टेंथ में जाओगे, ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। Last but not the least question is write five rational number greater than minus two. Minus two से बड़े पाँच RATIONAL NUMBER आपने लिखने हैं। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, एक नंबर में ये आ जाता है। तो ये इस चैप्टर के जितने भी एक्सरसाइज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आपको बता दिए हैं। प्लीज़ इन क्वेश्चन को ढंग से कीजिएगा बिकॉज ये वेटेज बहुत रखते हैं और आप देखिएगा कि आपका पेपर इसमें से ज़रूर आएगा, ठीक है। तो at and at the end मैं आपसे यही बोलूँगी कि अगर आपको मेरी वीडियो यूज़फुल लगी है प्लीज़ इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you very much.